लहसुन की सेव। बेसन और लहसुन की अच्छी मात्रा से बना एक स्वादिष्ट नाश्ता। इस सेव को बहुत ही कम चीज़ों से तैयार किया जा सकता है और इसे घर पर बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है। तो आइए देखते हैं लहसुन की ये सेव कैसे बनाते हैं। Hello friends, welcome to foods fry. सबसे पहले एक बाउल में हम लेंगे एक कप बेसन का आटा। अब इसके अंदर हम दो छोटे चम्मच गरम तेल को डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। अब इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मच लहसुन की पेस्ट, एक चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच अजवाइन, थोड़ा सा हींग, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसके अंदर हम टेस्ट के हिसाब से लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। हमने करीब एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर का यूज़ किया है। नमक स्वादानुसार। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका सख्त आटा तैयार करेंगे। देखिए, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालने के बाद हमने नरम आटा गूंथ लिया है। फिर इसमें थोड़ा सा तेल लगाकर आटे को चिकना कर लीजिए। अब हम बेसन के इस आटे को अच्छे से साइड पे रख देंगे करीब पाँच मिनट के लिए। एक मध्यम आकार की होल डिश वाली सेव मेकर मशीन में सेव आटा डाल लीजिए। इसके अंदर के हिस्से को थोड़ा सा तेल लगाकर चिकना कर लिया है। मशीन को भरकर अच्छी तरह से बंद कर लीजिए। तेल को हमने पहले से ही गरम कर लिया है मध्यम आंच पर। अब इसकी हम सेव बनाएंगे। जैसे ही सेव तेल में गिरती है, मशीन को धीरे धीरे गोलाकार गति में घुमाएं। सेव को दोनों तरफ से फ्राई कीजिए। सेव को हल्का गोल्डन कलर आने तक दोनों तरफ से फ्राई कीजिए।
देखिए, लहसुन की सेव अच्छे से तैयार हो चुकी है। इसी तरह से हम सारी सेव को तैयार कर लेंगे। सेव तैयार होने के बाद उसे पूरी तरह से ठंडा होने दें। फिर इसे एक एयरटाइट कंटेनर में भरकर रख दें। लहसुन की टेस्टी कुरकुरी सेव तैयार है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलें। अगली बार मिलेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you.